साथियों, एक बक्त था जब स्पोर्ट्स की गिंती एक्स्ट्रा कुरिकुलर एक्टिविटी में के तौर पर हुआ करती थी, यानि इसे पढ़ाई से अलग केवल टाइम पास का जरिया समझा जाता था. बच्चों को भी यही बताया और यही सिखाया, इससे पीडी दर पीडी एक मानसिक्ता समाज के अंदर गर कर गई कि स्पोर्ट्स उतना जरूरी नहीं है, वो जीवन और भविश्य का हिस्सा नहीं है. इस मानसिक्ता से देश का बहुत बड़ा नुक्षान हुआ. कितने ही सामर्थवान हुआ, कितनी ही प्रतिभाए मैदान चे दुर रह गई. बीते आठ नौ वर्षों में देश ने इस पुरानी सोच को पीछे छोड़ कर स्पोर्ट्स के लिए एक बहतर वातावर्ण बनाने का काम किया है. इसलिए अब जहादा बच्चे और हमारे नौजवान स्पोर्ट्स को केरियर के विकल्प के तौर पर देखने लगे हैं. फिटनेस से लेकर हेल्थ तक, टिम बांडिंग से लेकर तनाव मुक्ति के साधन तक, प्रोफेशनल सक्सेस से लेकर परसनल इंप्रूमेंट तक, स्पोर्ट्स के अलग-अलग फाइदे लोगों को नजर आने लगे हैं. और खुशी की बात ये हैं, कि माता-पिता भी अब स्पोर्ट्स को गंबीरता से ले रहे हैं. ये बढ़लाव हमारे समाज के लिए भी अच्छा है, स्पोर्ट्स के लिए भी अच्छा है, स्पोर्ट्स को अब एक सामाजिक प्रतिष्ठा मिलने रगी हैं. और साथियों लोगों की सोच में आये इस परिवर्तन का सीधा लाब खेल के ख्षेतर में देश की उपलब्दियों पर दिख रहा है आज भारत लगातार नए नए रिकॉर्ड बना रहा है हमने अलेम्पिक में अब तक का सर्वस्रेश्ट प्रदर्शन किया अलग अलग खेलों के टूर्णामेंट्स में भारत का प्रदर्शन अब चर्चा का विशे बन रहा है और साथियों मेरे नवजवान साथियों ये तो अभी शुरुवात है अभी हमें और लंबी यात्रा करनी है हमें नए लक्षों को हासिल करना है हमें कई नए रिकॉर्ड बनाने है